Hello students, welcome back to ND Commerce classes. कैसे हो आप सब? मुझे आशा है कि आप सब अच्छे होंगे। तो आज हम करने वाले हैं हमारी नेक्स्ट यूनिट कंप्लीट। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इसमें हमारे वो बेसिक टर्म्स हैं जो कि हमने बीकॉम में भी पढ़े हुए हैं। लीजिंग हो गया, जैसे कि हमारा hire purchase हो गया, ठीक है। तो ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी और ये यूनिट अच्छे से हो जाएगी। थर्टी टू मार्क्स का हमारा यहाँ से हो जाएगा और टू मार्क्स में भी यहाँ से बहुत क्वेश्चन बनते हैं। तो फर्स्ट है लीजिंग। लीजिंग क्या है? लीजिंग एक कॉन्ट्रैक्ट है। किसके बीच में? लेसर और लेसी के बीच में। लेसर कौन होता है? ऑनर होता है किसी एसेट का। तो ये जो लेसर है ये दूसरी पार्टी यानी लेसी को अपनी एसेट देने के लिए तैयार होता है इस कॉन्ट्रैक्ट के बेस पे। For a fixed consideration and for a certain period कि भाई मैं आपको अपनी एसेट दे दूंगा और आपको इसके बदले में एक फिक्स्ड अमाउंट जो है रेंट के तौर पे मेरे को पे करनी पड़ेगी और मैं आपको इतने टाइम के लिए दे रहा हूँ, ठीक है। तो इसमें कंसिडरेशन फिक्स होता है और टाइम पीरियड फिक्स होता है। उसके बाद नेक्स्ट है टाइप्स ऑफ लीज। लीज कितने टाइप का होता है? तीन टाइप का होता है लीज आपका, operating lease, financial lease and leverage lease. Mostly ये दो टाइप्स ही आते हैं ज़्यादातर हम देखें तो, बट ये भी अगर पेपर में आ जाए तो फिर पता होना चाहिए कि क्या होता है। ऑपरेटिंग लीज क्या होता है? जिसमें कि लेसी जो होता है यानी जिसने आपकी एसेट्स ली है, मतलब ये वाला बंदा अनदर जो पार्टी है, वो क्या करता है, उसको राइट मिल जाता है एसेट्स को यूज़ करने का एक शॉर्ट पीरियड के लिए। ऑपरेटिंग लीज में हम शॉर्ट पीरियड के लिए ले सकते हैं, जैसे एक वीक हो गया या फिर एक मंथ हो गया। एसेट्स को हम एक शॉर्ट पीरियड के लिए ले सकते हैं, जैसे एक वीक या एक मंथ हो गया। और क्या होता है इसमें लीज में भी रिन्यूड आफ्टर एक्सपायरी डेट, कि एक्सपायरी डेट के बाद लीज को रिन्यू कराया जा सकता है, मतलब टाइम पीरियड और भी बढ़ाया जा सकता है, या फिर जो लेसर है वो अपनी एसेट्स वापस ले लेगा। और इसमें कौन कौन सी एसेट्स आती है, जैसे कि कंप्यूटर हो गया और टेक्नोलॉजी एडवांसमेंट वाली जो भी एसेट्स होंगी वो इसके अंदर आएंगी। नेक्स्ट फाइनेंशियल लीज है। फाइनेंशियल लीज क्या है? लीज फॉर बेसिक टर्म्स। ये जो है ना बेसिक एक टाइम पीरियड के लिए लिया जाता है और ये टाइम पीरियड ऑपरेटिंग लीज से ज़्यादा होता है और उस टाइम पीरियड तक आप मतलब ये कैंसिल नहीं कर सकते इस कॉन्ट्रैक्ट को, उस टाइम पीरियड तक आपको अपने पास एसेट रखनी ही होगी। और ये किस पे डिपेंड करता है? ये जो टाइम पीरियड होता है depend on economic life of assets, कि एक एसेट की इकोनॉमिक लाइफ है कितनी, दस साल है, पंद्रह साल है या बीस साल है, तो उसके बेस पे डिसीजन लिया जाता है कि कितने टाइम पीरियड तक के लिए हम लीज पे उसको दे सकते हैं।
इसका एग्जाम्पल है लैंड एंड बिल्डिंग। नेक्स्ट हमारा है लेवरेज लीज्ड। लेवरेज लीज जो होता है इसमें लेसर जो आपका है यानी ओनर जो है वो लेंडर, जैसे कि बैंक हो गया, लेंडर मतलब कोई भी बैंक हो गया, तो वो क्या करेगा, लेसर बैंक से फंड ले लेगा, उधार ले लेगा ताकि वो एसेट्स वगैरह खरीद सके, और फिर वो सेम लेसर जो है अपनी एसेट लेसी को दे देगा। अब जो लेसी है वो लेसर को पेमेंट नहीं करेगा बल्कि बैंक को पेमेंट करेगा, ठीक है, लेंडर को पेमेंट करेगा। ओके, नेक्स्ट देख लेते हैं लीजिंग एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस। तो ये जो लीज वाला टॉपिक है या तो सिक्सटीन मार्क्स में आ जाएगा या फिर एट मार्क्स में भी आ सकता है, इसके साथ hire purchase वाला भी आ जाता है कई बार, तो वो भी करा दूंगी। फिर देखो भाई लीजिंग एडवांटेज, क्या क्या एडवांटेज, एडवांटेज होती है लीज की। Better use of working capital fund, कि आपके पास जो अमाउंट होगी, क्योंकि आप मान लो कि कोई एसेट है आप उसको खरीदने लग गए, चाहे वो लैंड होगी या फिर बिल्डिंग होगी, तो खरीदने में आपके पास जितनी अमाउंट थी ना सारी अमाउंट खर्च होगी। लेकिन अगर आपने उसको लीज पे लिया है तो बाकी अमाउंट जो आपकी बच जाती है, क्योंकि थोड़ी अमाउंट हमने पे करनी पड़ेगी है ना, और बाकी तो वैसे धीरे धीरे पे होती रहेगी, तो जो अमाउंट बच जाती है आप उसको बढ़िया जगह, अ, इन्वेस्ट कर सकते हो, तो बेटर यूज़ हो जाएगा उसका। कन्वीनियंस होता है क्योंकि इसमें आपको मोर्टगेज पे नहीं करना होता, फॉर्मेलिटी कम होती है और लॉन्ग टर्म बोरोइंग वाला जो रिस्क है वो अवॉइड हो जाता है। टाइम सेविंग है, ठीक है, क्योंकि इस पर आपको जो एसेट्स मिलती है वो उसके ऊपर जितनी भी स्टार्टिंग में जो भी फॉर्मेलिटी होती है वो पूरी हो चुकी होती है, तो आपका टाइम बच जाता है यहाँ पे। No risk of obsolescence, obsolescence वाला रिस्क जो है वो लेसी को उठाना नहीं पड़ता यहाँ पे। कॉस्ट सेविंग होती है, कैसे? Because, uh, lease rentals are deductible from taxable income, क्योंकि लीज रेंटल्स जो होते हैं वो टैक्सेबल इनकम में से डिडक्ट हो जाते हैं, मतलब पे नहीं करना होता टैक्स वगैरह, तो कॉस्ट सेव हो जाती है। फ्लेक्सिबिलिटी है, जैसे शॉर्ट टाइम पीरियड के लिए अगर हम लीज लें, जैसे हमने कुछ एक मंथ या वीक के लिए ले लिया, तो हम उसको रिन्यू करा सकते हैं ना, जब चाहो टाइम पीरियड बढ़ा लो आपस में कॉन्ट्रैक्ट के थ्रू, तो कोई दिक्कत नहीं होती। डिसएडवांटेज देख लेते हैं। सो लेसी के पॉइंट ऑफ व्यू से डिसएडवांटेज ये है कि भाई ये तो वो है ना अनदर पार्टी जिसने कि एसेट ली है, तो इसको सिर्फ एसेट्स को यूज़ करने का राइट होता है, ऑनरशिप नहीं होती उसकी कि भाई मैं चाहूँ तो बेच सकता हूँ, बेच नहीं सकते हम, सिर्फ उसको यूज़ कर सकते हैं। Lessee may not be allowed to modify और improve leased assets without lessor approval. जब तक लेसर अपनी अप्रूवल ना दे दे, सहमति ना दे दे, हामी ना भर दे, तब तक वो लेसी जो है वो उस एसेट्स को ना तो इम्प्रूव कर सकता है ना ही मॉडिफाई कर सकता है।
लीज को कैंसिल भी नहीं किया जा सकता। अगर हम फाइनेंशियल लीज ले रहे हैं तो जितने टाइम पीरियड के लिए हमने ली है तब तक वो कॉन्ट्रैक्ट बना के रखना होता है, कैंसिल हम नहीं कर सकते। More expensive overall than buying an assets. वैसे बेशक से हम वर्किंग कैपिटल फंड का बेटर यूज़ कर लें, बट अगर ध्यान से देखें तो अगर हम किसी एसेट्स को वैसे खरीदते एक साथ, अगर हम पेमेंट करते वो पेमेंट, और अगर हमने रेंट पे ले रखी है तो रेंट पे हम जो पेमेंट कर रहे हैं तो उस हिसाब से अगर दोनों देखें तो ये जो मेथड है लीज वाला मेथड, ये एक्सपेंसिव मेथड प्रूफ होता है। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे Hire purchase. Hire purchase क्या है? Hire purchase एक एग्रीमेंट है जिसमें आप कोई कंज्यूमर गुड्स, एक्सपेंसिव जो कंज्यूमर गुड्स है उनको खरीदना चाहते हो, तो आप जो अब बायर हो वो क्या करोगे, सबसे पहले तो डाउन पेमेंट कर दोगे। डाउन पेमेंट का मतलब ये नहीं है कि जितने का खरीदा सारा का सारा पैसा एक साथ दे दिया, नहीं, कुछ अमाउंट होती है जो आपको पे करनी होती है, टोटल अमाउंट का कुछ हिस्सा। उसके बाद जो बैलेंस अमाउंट होती है वो आप इंस्टॉलमेंट में पे करोगे, लेकिन बैलेंस अमाउंट के साथ आपको इंटरेस्ट भी पे करना होगा, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल आपने कोई कार खरीद ली या आपने कोई मोबाइल खरीद लिया या फिर आपने कोई बाइक खरीद ली, तो आपने एग्रीमेंट कर लिया, फिर शुरू में आपको कुछ पेमेंट करनी होती है, वो होती है down payment, initial down payment. उसके बाद आप इंस्टॉलमेंट में पे करते रहते हो विद इंटरेस्ट, ठीक है। तो ये पूरी प्रोसेस कहलाती है Hire purchase. इसकी मेरिट्स और डीमेरिट्स। मेरिट्स क्या है? कन्वीनियंस इन पेमेंट, मतलब क्योंकि हमें एक साथ इतनी सारी पेमेंट नहीं करनी होती, इंस्टॉलमेंट में करनी होती है, तो कन्वीनियंस होता है, आसान होता है पेमेंट करना। इंक्रीज्ड वॉल्यूम ऑफ सेल, जो Hire purchase, मतलब कि जो बंदा बेच रहा है तो उसकी सेल बढ़ेगी। कैसे? क्योंकि बहुत से ऐसे होते हैं जो मतलब मिडिल क्लास फैमिली जो मेंबर्स हैं वो एक साथ पेमेंट नहीं कर पाते, तो वो इंस्टॉलमेंट में ही लेते हैं। तो ज़्यादातर जब हम इंस्टॉलमेंट में पेमेंट करेंगे तो लोग खरीदने आएंगे, सेल्स बढ़ेगी, सेल्स बढ़ेगी तो प्रॉफिट इंक्रीज हो जाएगा, प्रॉफिट बढ़ जाएगा, सेविंग इंक्रीज होगी। कैसे एनकरेज होगी सेविंग? कैसे कि आपने इंस्टॉलमेंट में पेमेंट करनी है तो आप एक फिक्स्ड अमाउंट हमेशा बचाओगे कि मेरे को पेमेंट करनी है, और ऐसे जब आप फिक्स्ड अमाउंट बचाओगे तो आपकी सेविंग की आदत बन जाएगी। Helpful for small traders, small traders जो कि एक साथ कोई चीज़ नहीं खरीद सकते, चाहे वो बड़ी मशीन हो या फिर कोई बिल्डिंग हो, तो बिल्डिंग तो नहीं बोल सकते, मशीन ही बोल सकते हैं, तो कोई मशीन है वो ख़रीदना चाहते हो और वो उनको एक साथ पेमेंट अगर वो नहीं कर पाते तो वो Hire purchase system अपना सकते हैं, इंस्टॉलमेंट में पेमेंट कर देंगे तो इनके लिए हेल्पफुल हो जाएगा। अर्निंग ऑफ इंटरेस्ट, और ये जो सेलर होता है इसकी सेल बढ़ेगी, प्रॉफिट बढ़ेगा, साथ ही साथ इसको इंटरेस्ट भी तो मिलता है ना, क्योंकि जो बायर होता है वो बैलेंस प्लस इंटरेस्ट दोनों चीज़ें पे करता है। डिसएडवांटेजेस क्या है? हायर प्राइस। हाँ, हायर प्राइस इसलिए है क्योंकि अगर आप एक साथ एक मुश्त जो है लंप सम अमाउंट पे करते तो आपको सिर्फ कॉस्ट देनी होती, लेकिन अब जब आप इंस्टॉलमेंट में पे कर रहे हो तो आपको इंटरेस्ट भी तो पे करना पड़ेगा ना, तो उस हिसाब से तो महंगा पड़ गया, हायर प्राइस है। Artificial demand, artificial demand create करता है, मतलब एक्चुअल डिमांड क्रिएट नहीं करता, क्योंकि आ, कुछ तो हायर इनकम लेवल ग्रुप भी तो होते हैं ना, वो तो इकट्ठी पेमेंट कर देंगे, तो आर्टिफिशियल डिमांड ये क्रिएट कर रहा है। Difficulties in recovery of instalment, कभी कभी ऐसा होता है कि कोई ऐसा बंदा आपसे कुछ खरीद ले जाता है, कार वगैरह या फिर ऐसा कुछ भी, जो कि रिकवर मतलब उससे हमने पैसे वापस लेने मुश्किल हो जाते हैं, तो डिफ़िकल्टी हो जाती है इंस्टॉलमेंट को वापस रिकवर करना। ब्रेकअप ऑफ फैमिलीज़, कि कुछ फैमिलीज़ जो हैं वो हायर परचेज की वजह से टूट गई है, बिछड़ गई है। तो ऐसा एग्जाम्पल वेस्टर्न कंट्रीज़ में देखा गया है, क्योंकि वो बड़ी बड़ी महँगी महँगी चीज़ें खरीद लेते हैं जिनकी उन्हें ज़रूरत भी नहीं होती, नीड भी नहीं होती, एंड फिर वो पेमेंट करते रहते हैं करते रहते हैं, तो फैमिली का ये हो जाता है, ब्रेकअप हो जाता है। ओके, सो नेक्स्ट नेक्स्ट हम पढ़ेंगे mutual fund, which is most important topic. Mutual funds वाला आ जाता है कई बार। तो देखो म्यूचुअल फंड क्या है, ये है इन्वेस्टर्स। अब देखो आप ना अकेले इक्विटी, बॉन्ड्स, गोल्ड्स, मतलब ज़रूरी नहीं है ना कि आप इतने अमीर हो कि सब जगह आप इन्वेस्ट कर दो या फिर किसी एक सिक्योरिटी में भी इन्वेस्ट कर दो। तो जब दो या दो से ज़्यादा इन्वेस्टर्स, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे तीन इन्वेस्टर हो गए हमारे, वो क्या करेंगे, म्यूचुअल फंड कंपनी में जाके पैसे दे के आएँगे कि ये भैया आप पैसे ले लो, हम इन्वेस्ट कर रहे हैं। तो म्यूचुअल फंड कंपनी सबके पैसे को मिला के किसी बढ़िया सी सिक्योरिटी में, चाहे वो इक्विटी है, बॉन्ड है, गोल्ड है या फिर कोई अदर सिक्योरिटी है, वहाँ पे इन्वेस्ट कर देगी, ठीक है। और फिर उस सिक्योरिटी से जो भी रिटर्न मिलेगी, पैसे मिलेंगे, उनको वापस इन्वेस्टर्स को बांट देगी, भेज देगी, जितनी उन्होंने मनी दी है उस रेशो में। तो इसका फ़ायदा इन्वेस्टर्स को ही होगा कि उन्हें खुद इन्वेस्ट नहीं करना पड़ेगा, तो उनको ये नहीं पता लगाना पड़ेगा कि भाई कितना इस पर कितना, मतलब फॉर्मेलिटी वगैरह पूरी नहीं करनी पड़ेगी, सारा काम म्यूचुअल फंड कंपनी करेगी, यानी म्यूचुअल फंड का जो मैनेजर है वो करेगा, ठीक है। ओके, तो ये म्यूचुअल फंड की मेन मेन डेफिनेशन ही है कि भाई क्या होता है म्यूचुअल फंड। एडवांटेज की इसकी बात करें तो लिक्विडिटी बनी रहती है। इसका मतलब ये है कि जो म्यूचुअल फंड कंपनी का मैनेजर होगा, ये म्यूचुअल फंड कंपनी जो है वो ऐसी जगह इन्वेस्ट करेगी जहाँ पे प्रॉफिट ज़्यादा हो, है ना, और मतलब जब हम चाहे उसको कैश में कन्वर्ट कर सके, ऐसा कुछ। और एक एसेट के रिस्क को दूसरी एसेट, जो एक इन्वेस्टमेंट है उसके रिस्क को दूसरे इन्वेस्टमेंट के प्रॉफिट से भी हम एक्सचेंज कर पाएँगे, तो लिक्विडिटी बनी रहती है। डाइवर्सिफिकेशन, डाइवर्सिफिकेशन यही है कि हम सिर्फ एक जगह इन्वेस्ट नहीं करेंगे, जैसे हम सिर्फ गोल्ड में इन्वेस्ट नहीं करेंगे, हम सिर्फ इक्विटी में इन्वेस्ट नहीं करेंगे, हम दो तीन सिक्योरिटी में इन्वेस्ट करेंगे, ताकि अगर किसी एक सिक्योरिटी से हमें लॉस हो भी जाए तो हम दूसरी सिक्योरिटी के प्रॉफिट से उसको कवर अप कर सके। एक्सपर्ट मैनेजमेंट, क्योंकि ज़रूरी नहीं है ना कि इन्वेस्टर एक्सपर्ट हो इन्वेस्ट करने में, तो इसीलिए तो वो म्यूचुअल फंड कंपनी के पास गई है जो कि एक्सपर्ट है इन्वेस्ट की, और जिसको सारा कुछ पता है कि इसमें इन्वेस्ट करेंगे तो इतना प्रॉफिट होगा, इतना लॉस होगा, तो उनको फ़ायदा हो जाता है एक्सपर्ट मैनेजमेंट का इन्वेस्टर्स को, ठीक है। इन्वेस्ट इन स्मॉलर डिनोमिनेशन, क्योंकि ये उन इन्वेस्टर्स के लिए है जो कि ज़्यादा अमाउंट इन्वेस्ट नहीं कर सकते। स्मॉलर स्मॉलर छोटे छोटे हिस्से जो अपनी मनी के हैं वो यहाँ डाल देते हैं और म्यूचुअल फंड कंपनी इनका इकट्ठा इन्वेस्ट कर देते। तो स्मॉलर जो डिनोमिनेशन है वो होता है। टैक्स सेविंग है, टैक्स पेमेंट नहीं करनी होती। सूट your financial गोल कि भाई आपकी जितनी फाइनेंशियल क्षमता होती है उसके हिसाब से होती है ये, मतलब ऐसा नहीं है कि एक्सेस अमाउंट आपको पे करनी होगी। और सिस्टमेटिक प्रोसेस होता है, सारी चीज़ें बिल्कुल सिस्टमेटिक वे में होती है, बिल्कुल एक सिस्टमेटिक प्रोसेस है ये। डिसएडवांटेजेस की बात करें तो कई बार ऐसा हो जाता है कि हाई कॉस्ट पे करनी पड़ जाती है। जैसे मान लो जिसमें इन्वेस्ट करा और वो इन्वेस्टमेंट सही नहीं बैठी तो फिर वो कॉस्ट तो आपकी चली गई, तो उस चीज़ का नुकसान हो जाता है। कभी कभी होता है ऐसा। उसके बाद एग्जिट लोड, कभी कभी पेनल्टी भी पे करनी पड़ जाती है इसके रिगार्डिंग। और डाइवर्सिफिकेशन ठीक है, लेकिन अगर ओवर डाइवर्सिफिकेशन हो जाए तो वो डिसएडवांटेज बन जाता है। और कई बार जो मैनेजमेंट अथॉरिटी होती है वो जो ये आपकी अमाउंट आई है इसका मिसयूज़ भी कर सकती है, है ना। कुछ प्रॉफिट अपने पास रख लेगी, सारी अमाउंट सारी रिटर्न्स तो आपको मिलने वाली है नहीं, कुछ रिटर्न्स कुछ हिस्सा तो वो अपने पास भी रखेगी। नेक्स्ट है Merchant Banking. Merchant Banking क्या है? एक इंस्टीट्यूशन है which cover a wide range of activity, जो कि बहुत सारी एक्टिविटीज़ को कवर अप करता है। क्या क्या? Under writing of share, shares को अंडर राइट करता है, पोर्टफोलियो मैनेजमेंट के रूप में काम करता है, इंश्योरेंस का भी काम करता है। तो मर्चेंट बैंकर बहुत सारे काम करता है और ये सारे सर्विस के लिए वो फीस लेता है या फिर कमीशन भी ले सकता है। जितने भी कमर्शियल और इन्वेस्टमेंट बैंक होते हैं वो मर्चेंट बैंकिंग में जुड़े हुए होते हैं, लेकिन फिर भी जो मर्चेंट बैंकिंग है वो कमर्शियल और इन्वेस्टमेंट बैंक से थोड़ी अलग मानी जाती है, तो उसका डिफरेंस जो है वो पेपर में आ जाता है, वो मैंने आगे लिख रखा है, मैं बता दूंगी। They are related to primary market, merchant banker primary market से रिलेटेड होते हैं। इसके फंक्शंस बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी आ जाता है कि फंक्शंस क्या क्या है। प्रोजेक्ट काउंसलिंग, कोई भी प्रोजेक्ट कुछ भी चीज़ है तो उसके संबंध में सलाह प्रदान करने का काम मर्चेंट बैंकर करते हैं। लीज की सुविधा प्रोवाइड करते हैं, अंडर राइटिंग करते हैं शेयर्स का। आपने जो पोर्टफोलियो बनाया है कि हमने इस इस शेयर में या इस डिबेंचर या बॉन्ड में इन्वेस्ट करना है, तो उसको मैनेज करने का काम करते हैं merchant banker. Loan syndication, loan provide करते हैं आपको। प्रमोशनल एक्टिविटी करते हैं, जैसे कोई नई इंटरप्राइज है वो आई है तो उसको लोन दे देंगे, प्रमोट करेंगे कि भैया आप अपना बिजनेस चलाओ। इशू मैनेजमेंट के रूप में भी ये काम करते हैं। एडवांटेज में सारी चीज़ें वही हैं जो फंक्शन में थी कि भाई आपको पोर्टफोलियो मैनेजमेंट की हेल्प मिल जाएगी, पोर्टफोलियो आपको खुद मैनेज नहीं करना पड़ेगा, इशू मैनेजमेंट असिस्टेंस के रूप में मिल जाएगा आपको, इमीडिएटली डेप्ट फंडिंग मतलब आपको लोन वगैरह जल्दी मिल जाएगा, लीज फाइनेंसिंग की सर्विस मिल जाएगी और आपका जो भी डेटा है वो कॉन्फिडेंशियल रहेगा, ये सेफ रखेंगे, और काउंसलिंग आपको मिल जाएगी, और जो प्रोजेक्ट फीडबैक है वो ऑनेस्ट मिलेगा आपको मर्चेंट बैंकर की तरफ से कि आपका प्रोजेक्ट कैसा रहा कैसा नहीं रहा।
डिसएडवांटेज देख लेते हैं इसकी। You may not receive complete funding, कि फंडिंग मिलेगी तो सही लेकिन कंप्लीट नहीं मिलेगी, क्योंकि कुछ हिस्सा ये अपने पास फीस या कमीशन के रूप में रख लेते हैं। और जो इंटरेस्ट रेट है वो ये अपने हिसाब से देते हैं, तो आपका उन पर कोई भी कंट्रोल नहीं होता, ना ही रिटर्न्स पे आपका कंट्रोल होता है। ये भी अपने हिसाब से देते हैं क्योंकि कुछ हिस्सा फीस के रूप में रख लेंगे, बाकी देंगे। कभी कभी ये हाई फीस भी ले लेते हैं। जब ये हाई फीस चार्ज करेंगे तो ये आपके लिए बहुत बड़ी डीमेरिट या डिसएडवांटेज बन जाएगी। पुअर ट्रेड एग्जीक्यूशन, वैसे तो ये हमारे असिस्टेंट्स होते हैं, हमें काउंसलिंग प्रोवाइड करते हैं, लेकिन कभी-कभी ये पुअर ट्रेड एग्जीक्यूशन भी हमें प्रोवाइड करते हैं, मतलब अच्छी तरह से मान लो काउंसलिंग ना करें तो फिर वो हमारे लिए डिसएडवांटेज बन जाएगी। नेक्स्ट है क्रेडिट कार्ड। क्रेडिट कार्ड भी आ जाता है, टाइप्स भी आ जाती हैं इसकी, तो वो देख लेंगे। Credit card is defined as a card. आपने वैसे देख भी रखा होगा क्रेडिट कार्ड, जिसके बेस पे हम शॉपिंग वगैरह करते हैं। तो ये कार्ड होता है जिसके बेस पे हम कैश ऑब्टेन कर सकते हैं और कोई भी गुड्स या सर्विसेज खरीद सकते हैं। एक क्रेडिट लिमिट होती है, उस लिमिट तक हम अपना पैसा इसके थ्रू खर्च कर सकते हैं। फीचर्स की बात करें तो ऑल्टरनेटिव ऑफ कैश, कैश का ऑल्टरनेटिव है, जैसे कि चाय का ऑल्टरनेटिव कॉफ़ी है, चाय पी लो या फिर कॉफ़ी पी लो, उसी तरह से कैश या क्रेडिट कार्ड में से आप एक रख सकते हो। कैश तो खो भी जाए है ना, चोरी होने का भी डर है, बट क्रेडिट कार्ड एक प्लास्टिक का कार्ड होता है तो फिर मतलब वो संभाल के रखा जाता है, और कैश तो अलग अलग हो जाएगा, फिर दिक्कत हो जाएगी। और इसकी क्रेडिट लिमिट होती है कि उस लिमिट तक ही आप पैसे खर्च कर सकते हो, उससे ज़्यादा नहीं कर सकते। Record keeping of all transaction, जो क्रेडिट कार्ड जारी कर रही है, आपको इशू कर रही है, वो आपकी क्रेडिट कार्ड की सारी डिटेल, सारी ट्रांजैक्शन, आपने कितनी क्या ट्रांजैक्शन करी है, कितनी अमाउंट पे करी है, उसका सारा रिकॉर्ड रखती है। इसका एक ग्रेस पीरियड होता है। उस ग्रेस पीरियड मतलब कि जैसे क्रेडिट लिमिट होती है ना कि इतनी क्रेडिट आप यूज़ कर सकते हो, वैसे एक पीरियड होता है कि उस टाइम तक आप यूज़ कर सकते हो और उस टाइम तक आपको अपनी जो ये अमाउंट है उसकी पेमेंट जिस बैंक से आपने क्रेडिट कार्ड इशू करवाया है उसको पे करनी पड़ेगी। अगर आप पे कर दोगे उस ग्रेस पीरियड तक अपनी अमाउंट तो, को, तो आपको इंटरेस्ट वगैरह और कोई भी चार्ज पे नहीं करना पड़ेगा। लेकिन लेकिन अगर आपने पेमेंट में डिले कर दी, टाइमली आप पेमेंट नहीं कर पाए, तो आपको एडिशनल चार्ज पे करना होगा। Credit Cards के टाइप बड़े इंपॉर्टेंट है भाई। गोल्ड Credit Cards, तो देखो गोल्ड क्रेडिट कार्ड कौन से होते हैं, ये हायर इनकम ग्रुप के लिए बने होते हैं, मतलब जिनकी इनकम बहुत ज़्यादा होती है, और स्टेटस का सिंबल भी होते हैं। इसमें जो कैश आप विड्रॉ कर रहे हो उसकी लिमिट भी हाई होती है और क्रेडिट लिमिट भी हाई होती है। प्लेटिनियम कार्ड गोल्ड कार्ड की तरह ही सिमिलर होते हैं ये, उसके जैसे दिखने में होते हैं, और ये आपको बहुत सारी सेफ्टी प्रोवाइड करते हैं। जैसे गोल्ड कार्ड ये सेफ्टी प्रोवाइड नहीं करते, लेकिन प्लेटिनियम कार्ड प्रोवाइड करते हैं। जैसे कि जैसे कि protection against online fraud transaction, online fraud transaction आपने करी है तो उसके आ, साथ आपकी प्रोटेक्शन प्रोवाइड करेंगे। क्रेडिट कार्ड का कोई लॉस हो गया तो ये जैसे थेफ्ट के थ्रू चोरी वोरी होगी तो आपको प्रोटेक्शन प्रोवाइड करेंगे, और ईयरली फ़ी भी आपको पे नहीं करनी होती।
Silver credit card standard credit card होते हैं। एम्प्लॉयड जो पीपल होते हैं मतलब कर्मचारी वगैरह, वो इनको यूज़ करते हैं। लोअर मेंबरशिप फ़ीस इनके ऊपर पे करनी पड़ती है और इनकी रेट ज़ीरो परसेंट होती है अगर छः से नाइन मंथ के लिए क्रेडिट कार्ड पे क्रेडिट लिया गया है तो। सिक्योर्ड क्रेडिट कार्ड ये कार्ड होल्डर के लिए क्रेडिट लाइन बना देते हैं और ये लिमिट जो है उसी के अंदर आपको ख़रीदना होता है कुछ भी चीज़ जो है। और इसमें जो डिपॉजिट आपने कराया है फिफ्टी से हंड्रेड परसेंट उसके बेस पे ये लिमिट तय होती है। ठीक है, जो आपने अकाउंट में डाला उसके बेस पे। इस पे आपको एनुअल फ़ीस पे करनी होती है, लेकिन इसकी जो इंटरेस्ट रेट होती है ना, एनुअल इंटरेस्ट रेट, वो बहुत हाई होती है। रिवॉर्ड क्रेडिट कार्ड, ये क्रेडिट कार्ड जो होते हैं रिवॉर्ड प्रोग्राम चलाए जाते हैं। इसमें क्या होता है कि आपने जो भी अमाउंट स्पेंड करी है ना, वो उस पे बेस्ड होती है ये भी। और इसमें आपको रिवॉर्ड कैश के रूप में मिल सकता है, डिस्काउंट के रूप में भी मिल सकता है, ठीक है। स्पेशल क्रेडिट कार्ड जो होते हैं वो रिटेलर्स, पार्टनरशिप सर्विस प्रोवाइडर्स, इनके लिए बने होते हैं, स्पेशल जो बंदे हैं इनके लिए। और ये जो है ना पार्टनरशिप प्रोवाइड करते हैं बिटवीन ऑर्गेनाइजेशन, ऑर्गेनाइजेशन के बीच में। लास्ट और सबसे most important topic, difference between merchant banks and commercial banks. Merchant bank की मीनिंग लिख देंगे पहले, हमने पढ़ा था ना अंडरराइटिंग का, का करता है, पोर्टफोलियो मैनेजमेंट का करता है, तो वो सारी चीज़ें आप लिख दोगे। फिर Commercial बैंक का मीनिंग, Commercial बैंक क्या होता है, सिंपल बैंक जैसे करते हैं वैसे ही करते हैं। नंबर ऑफ पीपल ने मिलके इसको बनाया होता है और बेसिक बैंकिंग फंक्शंस प्रोवाइड करते हैं। डिपॉजिट जैसे कि आपकी मनी को जमा करते हैं और आपको उधार देते हैं। अब जो Merchant बैंक है उसको गवर्न कौन करता है, मतलब किसके अंडर आते हैं, ये रूल्स एंड रेगुलेशन जो है सेबी बनाते हैं Merchant बैंक के रूल्स और रेगुलेशन। लेकिन Commercial बैंक जो है वो बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949 के अंडर आता है। इंगेज्ड इन Merchant बैंक जो होते हैं, ये देखो यहाँ पे थोड़ा सा गड़बड़ हो गई थी, ये वाला इधर आना था, ये वाला इधर आना था। तो Merchant बैंक जो है आपकी वो कंसल्टेंसी प्रोवाइड करते हैं ना, कंसल्ट देते हैं आपको, सलाह देते हैं। लेकिन जो Commercial बैंक है वो जनरल बैंकिंग सर्विस करते हैं। Merchant बैंक जो है वो किस टाइप का लोन प्रोवाइड करता है, इक्विटी रिलेटेड लोन, और commercial bank debt related loan. Risk की बात करें तो Merchant बैंकिंग में ज़्यादा रिस्क होता है, लेकिन Commercial बैंकिंग में कम रिस्क होता है। Merchant bank adviser, financial adviser का काम करते हैं, लेकिन Commercial बैंक सिर्फ फाइनेंशियल का काम करते हैं, एडवाइस नहीं देते। मतलब कैटर्स की बात करें तो Merchant banks कॉरपोरेट फर्म की नीड को पूरा करते हैं, फर्म से रिलेटेड है मतलब ये। और जो Commercial बैंक है वो जनरल पब्लिक की नीड को कंप्लीट करते हैं। तो हमारी ये यूनिट कंप्लीट होगी मैनेजरियल जो थी हमारी मैनेजमेंट ऑफ फाइनेंशियल सर्विस की। तो I hope आपको समझ आया होगा। समझ आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दे चैनल को, अगर जिसने अब तक नहीं कराया तो। और कमेंट में भी आप लिख सकते हो जो भी आपको ठीक लगे, ठीक है। Thank you, thank you so much.